यूपे के बहराईच में एक और आदम खोर भेडिया पकड़ा गया भेडिया मंगलवार सुबह चार बजे मैसी तहसील के हर बंच पुर गाउं में घुस रहा था तब इस अर्चिंग टीम और ग्रामीनों की नजर उस पर पड़ गई ग्रामीनों ने लाठी डंडे लेकर भेडिये का पीछा कर उसे घेरा और उसके पीछे दोड़े भेडिया उसी दिशा में भागा जिधर वनवभाग ने जाल लगा रखा था जाल में फस्तही वन्वभाग के करमचारी और ग्रामीनों सहेत 10 लोगों ने भेडिये को दबोचा तब जाकर उसे पिंजुरे में कैज किया गया आपको बता दें उतरप्रदेश के इस अलाके में वन्वभाग और अस्थानी प्रिशासन की 500 कर्मियों की टीम बीश दिन से आदम खोड़ भेडिये की तलाष में अलगे हुई थी दो महीने में भेडियों का जुण नाओ लोगों को घायल कर चुका था नाओ लोगों की जान ले चुका था पचास से ज़्यादा पर हमला कर चुका था अब तक 5 बीडिये पकड़े जा चुके हैं जी इससे पहले हम लोग 4 बीडिये पकड़ चुके थे आज हम लोगों ने 5 बीडिया पकड़ा रेस्क्यू किया है कल इसकी लोकेशन हम लोगों को मिल गये थी कल नत्वापुर में इसने एक बक्री को उठाया था पर इसके पगमाक्स को ट्रेस किया गया जो हमारे जो टीम है अजीत जो यहां के डियेफो बहराईच है वो उनकी टीम ने मिल करके और यह रिस्क्यू आपरेशन किया कल चुकि रात हो गया थी लेट हो गया था यह सब देखते और करते तो उसके बाद फिर हम लोगों ने मॉनिंग में हम लोगों ने स्टीम को लगाया और स्टीम ने इसको रिस्क्यू गिया यह यह बेडिया मादा है और हम लोगो कुशिश करेंगे कि इसको किसी जू में साब से कंसल्टेशन के बाद ही इसको भीज़ जाएगा